Elite Study प्लेटफॉर्म पर आप सभी का पुनः स्वागत है। Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur की तरफ से Junior Office Assistant IT के लिए जो रिक्रूटमेंट होने जा रही है उसके लिए एक बड़ी खबर आई है और इस खबर की पुष्टि भी Elite Study प्लेटफॉर्म आपको बड़े समय से निरंतर रूप से आपको जानकारी उपलब्ध करवा रहा था कि हिमाचल प्रदेश में करीब 2000 पदों पर जेओआईटी के लिए भर्ती होगी। और आपने देखा 21 नौ 2020 को एक एडवर्टीजमेंट पब्लिश की गई थी दिव्य हिमाचल समाचार पत्र में। उसमें कहा गया था कि आप 1160 जेओआईटी के वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हो। आज का बड़ा जो अपडेट आया है उसमें पाँच सौ छियानवे और पद सम्मिलित कर दिए गए हैं। कुल मिला के सतारह सौ छप्पन के आसपास ये वैकेंसीज बनती है। अब हिमाचल प्रदेश में जेओआईटी की जो रिक्रूटमेंट होने जा रही है उसमें सतारह सौ छप्पन पदों के लिए आप आवेदन आपके मान्य होंगे, आपको दोबारा से आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है। पोस्ट कोड 817 के लिए आपने आवेदन कर दिया होगा, यदि नहीं किया है तो अभी भी आपके पास समय है, जल्दी से आप आवेदन कर लीजिए। इस वीडियो में आपको संपूर्ण जानकारी देंगे आप कैसे पढ़ाई करेंगे, किस डिपार्टमेंट में कितनी वैकेंसीज बढ़ी है और आपको कौन सी बेस्ट बुक जेओआईटी के लिए पढ़नी है और आपका ये एग्जाम कब तक हो सकता है, सटीक तथ्यों के साथ विश्लेषण करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अभी तक हमारी जेओआईटी की किताब मार्केट में उपलब्ध नहीं हुई है। कुछ ही दिनों में किताब आने वाली है, करीब 600 से 700 के आसपास पेज होंगे। 7000 से 10000 के आसपास क्वेश्चन भी इस बैंक में तैयार किए जाएंगे। पिछले 10 कंप्यूटर के क्वेश्चन पेपर सॉल्व किए गए हैं, मॉक टेस्ट की भी व्यवस्था की गई है। एक ऐसी किताब हमारी टीम पिछले डेढ़ दो महीने से तैयार कर रही है। 8 से 10 लोगों की टीम है, निरंतर कड़ी मेहनत कर रही है कि एक ऐसी किताब हिमाचल प्रदेश के अभ्यर्थियों को उपलब्ध करवाई जाए जिसे पढ़ के उन्हें लगे कि नहीं, हमने कोई किताब ली थी और आज हमें सफलता मिली और उसके पीछे Elite Study प्लेटफॉर्म का हार्ड वर्क भी दिखता है। इसी सोच को चरितार्थ करने के लिए आपको आने वाले 7 दिनों तक इंतजार करना होगा। कल हम एक वीडियो जारी करेंगे जिसके ऊपर आपकी सुजेशंस मांगी जाएगी, जो हमने इस बुक में 56 चैप्टर्स तैयार किए गए हैं और हमारे जो हमारी टीम के द्वारा जो यहाँ पे कंसंट्रेट किया गया है, जो आपका मेन सिलेबस है कंप्यूटर का, उसके ऊपर किया गया ताकि आपको बहुत ही बेहतरीन जानकारी मिले। इस किताब के लिए आपको थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। देखिए, इतने जल्दी में यदि मार्केट में कोई किताब आपको मिलेगी तो आप ऐसा मान के चलिए कि इतने जल्द कम समय में एक बेहतर किताब नहीं बनाई जा सकती है, क्योंकि कुछ ही महीने पहले जेओआईटी का सिलेबस परिवर्तित हुआ है। तो आप अपने पैसे बचा के रखिए। और एक हमारी आपको एक राय, हमारी टीम के द्वारा आपको एक हमारी एक आपको एडवाइस है कि अपने दोस्त और बुक्स लिमिटेड रखिएगा, तभी आपको सफलता मिलेगी। तब तक आप क्या करेंगे, आपके पास मैं होगा, आप पढ़ना चाहते हैं और नौकरी लेना चाहते हैं हिमाचल प्रदेश सरकार में, तो आप हमारी किताब है हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन। इस किताब से यदि आप जब से किताब मार्केट में आई है तब से लेकर आज तक जितने भी छोटी बड़ी परीक्षाएं हुई है बहुत से प्रश्न इस किताब से पूछे गए हैं। 80 से 90 प्रतिशत तक की वीडियो भी हमने बनाए हैं, जहाँ पे पूछे कुछ परीक्षाओं में शत प्रतिशत भी इस किताब से आया था, पेज नंबर के साथ में वीडियो जारी किए गए थे। तो आप इस किताब को एक बार अपने पास रखिए, अच्छे से पढ़िए। हिमाचल प्रदेश की हर छोटी बड़ी परीक्षा में यदि आप बैठना चाहते हैं तो आपको हिमाचल प्रदेश सामान्य ज्ञान मजबूत करना होगा और ये किताब आप में इसमें बहुत सहायता करेगी। आप इस किताब को सीधी हमारी website Elite Study co dot in से ऑर्डर कीजिएगा, तीन से पाँच दिनों में आपके घर पहुँच जाएगी। दूसरा काम आपको क्या करना है, आपको आ, अभी मैं बताऊंगा परीक्षा आपकी कब तक होने वाली, जल्दी ये परीक्षा नहीं होने वाली है, सब्र रखिएगा आप लोग, तथ्यों के साथ बताऊंगा इस वीडियो में कब ये परीक्षा होगी। तब तक आपको क्या करना है, आपको पिछले नौ महीने के current affairs हमारी Elite Study टीम द्वारा तैयार किए गए हैं। इस एक एक current affairs में क्या मिलता है आपको एक चीज़ आपको क्लियर कर दें पहले। हाँ, इन current affairs में देखिए आपको हिमाचल प्रदेश के current affairs मिलते हैं, राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय current affairs मिलते हैं और गिरिराज समाचार पत्र का सारांश भी मिलता है। देखिए इस किताब की बात करें तीन हज़ार प्लस प्लस का क्वेश्चन बैंक इस किताब में है और दूसरी किताब है <coughs> जिसमें आपको अगले तीन महीने के लेटेस्ट किताब है, तीन महीने के current affairs इसमें उपलब्ध करवाए गए हैं। तो ये दो किताबें आपको परचेज करनी है, बहुत ही लो प्राइस पे आपको कभी किसी नज़दीकी शॉपकीपर के पास भी मिल जाएगी, लेकिन हो सकता है उनके पास स्टॉक ना बचा हो तो आप Elite Study co dot in website के माध्यम से मंगवाइएगा। इन दोनों को तब तक अच्छे से पढ़ लीजिएगा। बाकी आगे की तैयारी के लिए दस हज़ार का क्वेश्चन बैंक बहुत सफिशिएंट बैंक होता है, जो कि आपको Junior Office Assistant के लिए नौकरी दिलाने में सहायक सिद्ध होगा। आ, तो ये किताबें आपको अभी आप जैसा मैंने आपको वीडियो में कहा कि Junior Office Assistant की किताब के लिए आपको थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा, बाकी अवेलेबल आप ऑर्डर कर दीजिएगा। अब देखिए चलते हैं सीधे Junior Office Assistant पे। देखिए इस नोटिफिकेशन के पहले पन्ने पर भी कहा गया है कि इकतीस बारह दो हज़ार बीस और the date of written objective screening test whichever is earlier, यदि ये परीक्षा इकतीस बारह से पहले हो जाती है आ, तब तक, या ये नहीं होती है तो इकतीस बारह दो हज़ार बीस तक जिस भी डिपार्टमेंट से joa it के लिए कोई भी इनको रिक्वेस्ट आएगी Himachal Pradesh staff selection commission board Hamirpur को, तो ये रिक्रूटमेंट हो जाएगी। अब देखिए परीक्षा कब होगी मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। आपके सामने तीन उदाहरण रखूंगा यहाँ पे, काफ़ी पीछे आपको जाना पड़ेगा। यदि आप बात करेंगे सेक्रेटरीट में क्लरिकल की परीक्षा हुई थी, करीब नब्बे हज़ार बच्चों ने उसमें लिए अपने भविष्य आजमाया था। हमने बहुत उसमें सेंटर देखे थे, बहुत दूर दराज में भी सेंटर बनाने पड़े थे, तभी वो बच्चे एडजस्ट हो पाए थे। उसके बाद पटवारी की परीक्षा आपने देखी, उस परीक्षा में भी करीब इसके आसपास ही बच्चे थे, तो उस टाइम भी क्या हुआ था, काफ़ी दूर दराज के दूर दूर के क्षेत्रों में भी सेंटर स्थापित करने पड़े थे। इसमें बहुत ज़्यादा समस्या आती है बोर्ड को भी, विभिन्न तरह की जो क्वेश्चन पेपर्स होते हैं, अदर मटेरियल्स पहुंचाने में और वहाँ की व्यवस्थाएं जांचने में काफ़ी दिक्कत होती है। उसके बाद अभी कनेक्टर की परीक्षा में आपने देखा करीब चालीस पैंतालीस हज़ार विद्यार्थियों ने परीक्षा दी, उसके लिए भी सेंटर काफ़ी दूर दूर बनाने पड़े थे।
Himachal Pradesh staff selection commission board को। और अब देखिए कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक अभी खत्म नहीं हुआ है, अभी चल रहा है, सरकार की डायरेक्शंस है उसे फॉलो किया जा रहा है। तो ऐसे में आप मुझे ये बताइए कि दिसंबर तक तो ये परीक्षा आपकी नहीं होने वाली है और यहाँ पे इकतीस बारह दो हज़ार बीस की जो डेट है ये भी हमें एक विजन दिखाती है कि इसमें और भी वैकेंसी जुड़ेगी। यदि आप हमारे प्लेटफॉर्म के साथ में काफ़ी पहले से जुड़े होंगे तो मैंने तीन वीडियो ऐसे जारी किए थे अपनी टीम के साथ विश्लेषण करके और आपको कहा था कि हिमाचल प्रदेश में करीब 2000 जे की वैकेंसीज के लिए रिक्रूटमेंट होने जा रही है। तो सत्रह सौ छप्पन के आसपास ये पद हो गए और जब तक कि आपकी भर्ती होगी तो ये 2000 प्लस होगा, ऐसा हमारा मानना है, ऐसा हमारी टीम का विश्लेषण है। हम अपनी टीम की कड़ी मेहनत और जो हमारी स्टिक एनालिज होता है उसी के ऊपर बात करते हैं। This is our vision, ये हमने आपको बता दिया। तो आप बेझिझक रहिएगा, जहां तक हमें लग रहा है ये परीक्षा दिसंबर से पहले नहीं होने वाली है। यदि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक का इंजेक्शन आ जाता है, जैसे भी आप समाचार पत्रों की सुर्खियों में पढ़ रहे हैं, उसके बाद भी इस परीक्षा में ऐसा अनुमान लगाया जा सकता है कि एक लाख प्लस प्लस कैंडिडेट्स होंगे। उसके लिए आपको क्वेश्चन पेपर भी छापना है, पहले बनवाना है, फिर छापना है, फिर उसकी और व्यवस्थाएं करनी है, उसके बाद अलॉटमेंट करनी है। तो लग रहा है कि इस प्रोसेस के लिए कम से कम दो से तीन महीने का टाइम कमीशन को चाहिए होगा, तभी ये परीक्षा अच्छे से हो सकती है। और कंडक्टर की परीक्षा में भी आपने देखा एक सेंटर में <coughs> कुछ पेपर का व्हाट्सएप के माध्यम से बाहर जाने की खबरें आई है। तो अब इस बार तो देखिए बहुत ही स्ट्रिक्ट होने वाला है। हिमाचल प्रदेश में पुलिस की भर्ती में भी एक बार पेपर के पहले गड़बड़ देखी गई थी, पटवारी की परीक्षा में भी कुछ हल्ला हुआ था। तो इन सारी चीज़ों को यदि हम ऑब्जर्व करें तो इस बार जो आगे वाली परीक्षाएँ हैं उसके लिए काफ़ी स्ट्रिक्ट निर्णय लेगी हिमाचल प्रदेश सरकार, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन भी लेगा, ताकि किसी तरह की कोई त्रुटि ना रह जाए। तो आपको जल्दी किस चीज़ की है, एक अच्छी किताब का इंतजार कीजिए। ये किताब आपके हाथ में होगी सात से दस दिनों में। बस इस किताब का अंतिम चरणों में काम चल रहा है, आपके साथ विश्लेषण किया जाएगा, इसका प्रीव्यू आपको दिखाया जाएगा। छप्पन चैप्टर है इस किताब में, जिसमें से बयालीस या तैंतालीस चैप्टर्स कंप्यूटर से संबंधित है और इसमें कोई लंबी लंबी राम कथाएं आपको या कोई और कथाएं आपको नहीं मिलेगी। यहाँ पर आपको सिर्फ अध्ययन सामग्री ही मिलेगी, शॉर्ट संक्षिप्त नोट्स की फॉर्म में मिलेगी, जैसा कि आपने हिमाचल प्रदेश समग्र अध्ययन किताब में हमारी अध्ययन सामग्री को देख लिया होगा। अब आपको बता दें ये वैकेंसीज कहाँ कहाँ पे बढ़ी है, जो पाँच सौ छियानवे पड़ी है। तो ये वैकेंसीज बढ़ी है, देखिए यहाँ पे एचपी ह्यूमन राइट्स कमीशन में दो वैकेंसी बढ़ी है, सेटलमेंट ऑफिस शिमला में तीन वैकेंसीज बढ़ी है, एक्साइज एंड टैक्सेशन डिपार्टमेंट में सताईस वैकेंसीज ये बढ़ी है। देखिए इस डिपार्टमेंट में रेगुलर भी रिक्रूटमेंट होती थी, तो ये देखना दिलचस्प होगा कि ये रेगुलर वाली है कॉन्ट्रैक्ट वाली है, लेकिन आप लोग तो कंसंट्रेट कीजिए कि यहाँ पे सताईस वैकेंसीज और बढ़ी है। इकोनॉमिक एंड स्टैटिस्टिक्स डिपार्टमेंट की बात करें, एक वैकेंसी बढ़ी है। HP state civil service supply corporation limited में एक सौ पच्चीस पोस्टें बढ़ी है एचपी स्टेट सिविल कॉरपोरेशन में। और आपको बता दें हायर एजुकेशन में अभी यहाँ पे मुझे देखने को नहीं मिल रहा है, उससे भी कुछ ना कुछ वैकेंसीज और आने वाली है। HP state forest development corporation की बात करें, तेरह वैकेंसीज बढ़ाई गई है। एचपीपीडब्ल्यू की बात करें 21 वैकेंसीज इंक्रीज की गई है। Himachal Pradesh state electricity board limited में एक तो जनरल कैटेगरी की बढ़ी और बाकी 403 वैकेंसीज और बढ़ी है। देखिए बहुत बड़ी रिक्रूटमेंट हो रही है, आपके सामने बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है यहाँ पे जॉब प्राप्त करने की। और प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट में भी एक वैकेंसीज बढ़ी है, तो इस हिसाब से सत्रह सौ छप्पन वैकेंसीज बनती है joa it की, और और भी बढ़ने का आपको विजन दिखा दिया। जैसा मैंने आपको पहले वीडियो में कहा, पुनः रिपीट कर रहा हूँ, इन किताबों के साथ में अपनी तैयारी को प्रारंभ कीजिए। नियमित रूप से हमारा सुबह current affairs का वीडियो सुनते रहिए और आगे बढ़ते रहिए, निश्चित तौर पे आपको सफलता मिलेगी। कमेंट सेक्शन में अपने व्यूज़ भी जरूर दिया करो कि आप कैसी किताब चाहते हैं कंप्यूटर ऑपरेटर्स की। अभी हमारे पास आठ से दस घंटे का समय है इस किताब को फाइनलाइज करने के लिए, तो आपके सुजेशन का हम welcome करेंगे और इन किताबों के साथ में आगे बढ़ते रहिए। Thank you very much, keep watching Elite Study YouTube channel.